अस्सलाम वालेकुम आज किचन में बन रहा है Aalu matar ka pulao, जिसके लिए मैंने सबसे पहले एक पतीली में ½ cup से 1/4 cup जितना आप ऑयल ले लें, यानी कि तेल, और उसके अंदर मैंने प्याज डाल दिए स्लाइस की हुई। ये मैंने ली है तकरीबन मैंने एक बड़ी प्याज ली है। और इसको बिल्कुल हमें सॉफ्ट करना है, बिल्कुल इसकी सिर्फ टिप्स गोल्डन हो तब हम इसके अंदर बाकी चीज़ें डालेंगे। इसके अंदर मैं डालनी है कड़ी curry leaves, यानी कि कड़ी पत्ता है, मैंने 7 से 8 ले लिए हैं। और ginger and garlic paste डाल दी, यानी कि अदरक और लहसुन का पेस्ट 1 tbsp. और साथ ही मैंने 4 से 5 हरी मिर्चें डाल दी हैं जो कि तेज़ वाली हों, ठीक है। इनको मैंने स्लिट करके बीच में से हाफ़ करके मैंने डाल दी है green chillies. प्याज़ों को हमें जलाना बिल्कुल भी नहीं है, उनकी बस टिप्स गोल्डन होनी चाहिए, क्योंकि हमें मटर पुलाव का कलर हमें वाइट चाहिए, नॉट ब्राउन। तो हम इसको थोड़ा सा फ्राई करेंगे ऑयल में सब चीज़ों को। देखिए मैं थोड़ा सा फ्राई किया और उसके साथ ही मैंने इसके अंदर डाल दिया टमाटर। मैंने एक टमाटर डाला है इसके अंदर, बड़े साइज़ का टमाटर, ठीक है। इसका मैंने नॉर्मल सा काट के इसके अंदर मैंने डाल दिया। कटिंग इज़ नॉट इम्पॉर्टेंट, लेकिन आपको बड़े साइज़ का टमाटर डालना है। और अब इसको टमाटरों को हम सॉफ्ट होने तक पकाएंगे। और मैंने इसमें डाल दिया है 1 tsp salt, यानी कि नमक, हस्ब ज़ायका भी आप डाल सकते हैं। और इसके अलावा इसके अंदर कोई ऐसे कोई मसाले नहीं जाते। देखिए टमाटर हमारे सॉफ्ट हो चुके हैं और हमारी green chillies भी सॉफ्ट हो रही हैं। आप चाहें तो अगर green chillies नहीं है तो आप ग्रीन चिली पेस्ट भी डाल सकते हैं इसके अंदर 1 tbsp भर के, ठीक है। तो फिर मैंने इसके अंदर डाल दिए हैं आलू। मैंने आलू लिए हैं 2 बड़े और मैंने इनको छोटा छोटा काटा है, बड़ा नहीं काटा बहुत ज़्यादा। और इसके अंदर मैं थोड़ा सा पकाऊंगी इसे ताकि आलू जो है उनके अंदर भी मसाला जो हमारा है तैयार हुआ है इसका फ्लेवर आए। और थोड़ा सा मैंने भूना है, तकरीबन 3 से 4 मिनट मैंने इसको भूना है अच्छे से। उसके बाद मैंने 1 cup भर के मैंने ले लिए हैं मटर, यानी कि पीस, ठीक है। अब इनको भी हम भूनेंगे अच्छे से, थोड़ा सा भूनेंगे मटर डाल के 1 से 2 मिनट। और मैंने इसमें डाल दिया है पानी। पानी बस इतना ही डाला है कि हमारी आलू मटर डिप हो जाए और ये गल जाए। तकरीबन ½ cup डाला होगा मैंने।
अब इसके अंदर बॉयल आया तो फिर मैंने इसको कवर कर दिया स्लो फ्लेम पे, मीडियम टू लो फ्लेम पे मैंने इसको पका लिया। एक बिल्कुल थोड़े से हमारे आलू गले, ज़्यादा नहीं गले। और फिर इसके अंदर मैंने डाल दिए हैं दो कप चावल। चावलों को मैंने बहुत देर नहीं भिगोया, लेकिन मैंने पंद्रह मिनट तकरीबन भिगो लिया। अब इसके अंदर देखिए पानी इतना होना चाहिए कि आपकी जो फिंगर है इसके टू पार्ट्स जो हैं, ये दो जो पोरे होते हैं ये डिप हो जाए इसके अंदर, ठीक है। फिर मैंने फुल फ्लेम पे इसको पकाया है। इस कंडीशन पे मैंने इसके फ्लेम जो है मीडियम टू लो किया और इसको कवर करके पका लिया जब तक ये तैयार ना हो जाए। Thank you for watching. अल्लाह हाफिज़।